जिम का बिजनेस आप कैसे fitness का कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ती है उसको स्टार्ट करने के लिए, कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, एरिया कितना कम से कम होना चाहिए और प्रॉफिट हम लोग कैसे बनाते हैं उसमें, वो सारी चीज़ें फिगर आउट करके आपके सामने रखते हैं। आपको अगर ये बिजनेस ठीक लगता है और आप चाहते हैं इस तरीके की बिजनेस करना, तो आप यहाँ से नॉलेज लेकर के अपने बिजनेस को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि gym business में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत होती हैं, तो पहले नंबर पे आपके पास कम से कम पाँच से छः सौ स्क्वायर फीट का एरिया हो जहाँ पे आप जिम स्टार्ट करना चाह रहे हो। और दूसरे नंबर पे वहाँ की क्लियरेंस हो, जो भी नगर निगम आपका पड़ता है वहाँ से एक आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। फायर का भी आपके पास सर्टिफिकेट हो। इवेंचुअली कुछ इवेंट होता है, घटनाएँ होती हैं, तो वहाँ पे फायर सेफ्टी भी आपको दिखानी पड़ेगी कि हमारे पास अवेलेबल होता है। दो तीन आपके पास सर्टिफिकेशन के लिए, और फिर आपको एक रजिस्ट्रेशन भी कराना होगा क्योंकि वो कमर्शियल बिजनेस हो जाता है, तो एक जीएसटी नंबर आपको चाहिए होता है, वो आपको दो से तीन हज़ार रुपये में आसानी से मिल जाते हैं। फिर उसके बाद आपके पास जो इक्विपमेंट लगते हैं, कम से कम जो इक्विपमेंट का बजट आता है वो चार से पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट होता है इनिशियली। पहले फेज़ में चार से पाँच लाख रुपए में आप इतने सारे इक्विपमेंट रख सकते हो जिससे कि आप जिम की एंट्री लेना स्टार्ट कर दो। और जैसे जैसे आपको प्रॉफिट होता जा रहा है वैसे वैसे मशीनरी की एडवांस वर्जन भी आप इंट्रोड्यूस करा सकते हो अपने कस्टमर को और उनसे अच्छे फीस भी चार्ज कर सकते हो। अगर फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो वो आपको राउंड फिगर तो पता होगा, अगर आप डेडिकेटेड और अच्छे वे में फर्निश्ड जिम स्टार्ट करते हो तो मिनिमम टू मिनिमम एक से डेढ़ हज़ार रुपये होता है इनिशियली फीस का चार्ज, और तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार तक भी चार्जेस होते हैं आपकी fitness के लिए रिलेवेंट। तो आप अपना लोकेलिटी एरिया के हिसाब से देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे लिए बेस्ट प्राइसिंग क्या हो सकती है जिससे हमारे कस्टमर हमारे साथ कनेक्ट हो सके। और इसके लिए आपको एक दो personal trainer भी रखने ज़रूरी होते हैं जो कि एजुकेट कर पाएँ कि आपको किस तरीके से वर्कआउट कराना होता है, कैसे किया जाता है, जिससे कि कुछ इंजरी हमारे लोगों को ना हो। तो ये कुछ की पॉइंट है जिनको आपको ध्यान देना पड़ता है। और अगर आप कंपनी के बारे में जानना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जा कर के IndiaMART, ट्रेड इंडिया, बहुत सारी बी टू बी जो वेबसाइटें हैं वहाँ पे जा कर के मशीनरी रिलेटेड आप क्वेरी डालते हो तो आपको जितने वहाँ के मैन्युफैक्चरर होते हैं जिम से रिलेटेड मशीनरी बनाते हैं वो आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर लेते हैं। आप अगर चाहते हो, इच्छुक हो लगवाने के लिए, तो वो साइट विजिट भी करते हैं।
आप बता दोगे एरिया पिन कोड तो वहाँ पे वो, वो उनके सेल्स एग्जीक्यूटिव पहुँचेंगे, आपसे मिलेंगे और आपके एरिया को एग्जामिन करेंगे, चेक करेंगे और फिर उसके बाद आप वहाँ से मशीन लेकर के अपनी ये जर्नी बिजनेस की स्टार्ट कर सकते हो fitness की। ये बहुत ही डिमांडिंग है और सबसे बढ़िया बात यह है कि इसमें जितने लोग एंट्री करते हैं उनमें मोटिवेशन धीरे-धीरे कम हो जाता है। दो से तीन महीने जाते-जाते वो आपके जो जिम होता है उसमें आना भी बंद कर देते हैं। तो उस चीज़ को आपको फिगर आउट करना पड़ेगा समय पे कि किस तरीके से हम उनको रिटेन कर सकें, कैसे उनको मोटिवेट रख सकें। तो वो कुछ एक्स्ट्रा आप एक्टिविटी करा के उनके साथ इंगेज रहोगे तो वो डायरेक्ट तो नहीं लेकिन कनेक्ट रहेंगे आपके साथ, क्योंकि fitness एक दिन का नहीं होता है बॉस, वो सालों सालों का काम है। और लोग जो fitness के लिए एक्टिव हैं वो लाइफ टाइम तक आपके साथ मेंबरशिप भी रहते हैं और अपने fitness पे भी वर्कआउट करते रहते हैं। लेकिन आप अगर एक डेटा उठा के देखोगे तो इसमें जो रिटेंशन होते हैं छः महीने के बाद से वो तीस परसेंट के फिगर आउट में ही होते हैं। सत्तर परसेंट लोग का इंटरेस्ट लूज हो जाता है, मोटिवेशन कम हो जाता है। क्या रीज़न है ये तो अभी तक नहीं पता, लेकिन कुछ तो रीज़न होता है जिससे वो दोबारा वो जो उनकी fitness रूटीन होती है उसको वो ब्रेक कर देते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। इसमें आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट होगा वो पाँच लाख के अराउंड का बिजनेस का इन्वेस्टमेंट होगा और प्रॉफिट आप डे वन से ही बना सकते हो, क्योंकि नियर बाई एरिया में आप बनते समय ही प्रमोट कर सकते हो अपनी सर्विसेज को, जिससे लोगों की एंट्री होना स्टार्ट हो जाता है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.